हे गाइस, आज मैं SHARE करूंगी अपना THAT GIRL night routine. अगर आप MORNING PERSON नहीं हो, EVENING PERSON हो, तो ये ROUTINE आप भी फॉलो कर सकते हो। और THAT GIRL का मतलब ये भी नहीं है कि आप सुबह उठ रहे हो तभी आप प्रोडक्टिव रह सकते हो। THAT GIRL तो वो है जो खुद को इम्पोर्टेंस देना, self care, diet, workout, mental health का ध्यान रखो और छोटी-छोटी जो चीज़ जो आपको खुशी देती हो। और अगर मैं अपने बारे में बात करूँ तो ऐसा नहीं है कि सातों दिन मैं सुबह उठ जाती हूँ। मैंने जब से यूट्यूब शुरू किया है तो मेरा वीकेंड में दो दिन मेरा ऑफ रहता है जॉब का, तो टू डेज़ ही मैं एडिटिंग, शूटिंग ये सारी चीज़ चलता है। तो पूरा पूरा रात मैं एडिटिंग करती हूँ, यूट्यूब का वीडियो शूट करती हूँ। फिर मैं तीन चार बजे तक मेरा ख़त्म होता है, कभी-कभी तो मेरा सात आठ बज जाता है सुबह का। फिर मुश्किल से मैं दो से तीन घंटा सोती हूँ, उसके बाद फिर उठ के अपना सारे चीज़ करती हूँ। तो सब कोई अपने लाइफ में सेक्रीफाइस कर रहा है, अपना स्ट्रगल कर रहा है। सच कहूँ तो किसी की भी लाइफ इजी नहीं है जितना हमें दिखती है या फिर लगती है। सब कोई अपने लाइफ में बहुत सारा कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहा है। सो अपने लिए टाइम निकालना वो भी हमारे हाथ में है। और जिस दिन मैं लेट से उठती हूँ और ऐसा कुछ होता है तो उस दिन मैं अपने डे को EVENING से ही शुरू करती हूँ। तो ये भी वीडियो मैं EVENING से ही बना रही हूँ ताकि आप लोगों के साथ मैं पूरा SHARE कर सकूँ कि मैं EVENING से NIGHT तक कैसे मैं ROUTINE को फॉलो कर सकती हूँ, प्रोडक्टिव रह सकते हो। और आप लोग भी ये सारी चीज़ कर सकते हो। घर का काम भी किया करो क्योंकि ये भी बहुत ज़्यादा खुशी देती है मुझे, तो एटलीस्ट देती है। मुझे अच्छा लगता है खुद का हर एक चीज़ करना, नीट एंड क्लीन रखना, अपने कपड़े को अच्छे से फोल्ड करके रखना, क्योंकि ये भी एक प्रोडक्टिव डे, एक THAT GIRL के ROUTINE में भी ये सारी चीज़ भी इंक्लूड होता है। एंड मम्मी के ऊपर कुछ भी छोड़ा मत करो, खुद से किया करो। जॉब अगर कर रहे हो, जॉब से आने के बाद भी ये सारे चीज़ आप फॉलो कर सकते हो। ये ब्लैक हुडी दिखा रही हूँ क्योंकि ये मैंने क्लीन कर लिया है, ये मेरा फेवरेट है। वैसे ब्लैक मेरा फेवरेट कलर है। आप लोगों को कौन सा कलर ज़्यादा पसंद है कमेंट करके ज़रूर बताना। ओके मेरी प्यारी बहनों।
वैसे तो जिम में मॉर्निंग में ही आती हूँ, पर जिस दिन मैं लेट से अपना दिन का शुरुआत करती हूँ उस दिन मैं Evening या फिर night में जिम आती हूँ। बट कभी भी मैं अपना वर्कआउट मिस नहीं करती हूँ अगर कोई इम्पोर्टेंस काम ना हो। वर्कआउट तो वैसे करना बहुत ज़रूरी है, मैंने बहुत बार बोला है अपने वीडियो में, पर आप लोगों के साथ एक चीज़ आज शेयर करूँगी। वर्कआउट करने से तीन चीज़ मेरा लाइफ से विदाउट मेडिसिन ठीक हुआ है। पहला पीसीओडी, बहुत ही मेजर प्रॉब्लम था पीसीओडी का, बहुत ही ज़्यादा, एक भी पिल नहीं लिया है, सिर्फ वर्कआउट से, हेल्दी लाइफस्टाइल से मैंने उस चीज़ को अचीव किया है, मेरा पीसीओडी कम्प्लीटली ठीक हुआ है। सेकंड है थायराइड, मेरा मम्मी को थायराइड है तो मेरे को भी सिम्टम्स आया था, मेरा ब्लड टेस्ट में मेरे को पता चला। वर्कआउट से हेल्दी लाइफस्टाइल उसको भी मैंने ठीक किया है। थर्ड है जो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम जो दिखता भी था वो है मेरा पिंपल, इतना बड़ा बड़ा एक्ने, तो वो भी ठीक हुआ है वर्कआउट के वजह से। तो वर्कआउट हमारे लाइफ में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है अगर हम लोग उसको समझ गए। जैसे हर रोज़ खाना खाते, हर रोज़ ब्रश करते, नहाते, वैसे भी वर्कआउट करना है। आपको मैं बताऊं, मेरा पाँव में ना बहुत ही ज़्यादा पेन है क्योंकि मेरा अगला दिन लेग डे था। आज मैं सही से बैठ भी नहीं पा रही हूँ, टच भी कर रही हूँ तो मुझे बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है। बट कोई भी एक्सक्यूज़ मैंने अपने आप को नहीं दिया, ना मैंने सोचा, क्योंकि जैसे हम लोग सोचना शुरू करते हैं ना कोई भी नेगेटिविटी या फिर नहीं करना है, आलसपंथी, वैसे ही दिमाग से हम लोग को वैसा हो जाता है एंड हम लोग वो सारी चीज़ नहीं कर पाते हैं। तो हमेशा पॉजिटिव रहना है, अपने आप को खुद को मोटिवेट करना है। मुझे कोई नहीं है, सिंगल वन पर्सन नहीं है मोटिवेट करने के लिए, बट मैं खुद को करती हूँ। मैं इतना ज़्यादा मेहनत करती हूँ, जॉब करती हूँ, यूट्यूब करती हूँ, यूट्यूब में मैं बहुत मेहनत करती हूँ। मुझे देखने वाले दस से बारह या फिर पंद्रह फिर सौ व्यूज़ मिलता है। मैं बहुत ज़्यादा डिमोटिवेट हो जाती हूँ, पर फिर दो दिन में फिर अपने आप को मैं मोटिवेट कर लेती हूँ कि नहीं Samrin करना है, क्योंकि वो जो दस पंद्रह लोग ही जो देख रहे हैं ना, जो अपना बहन बोल रहे हैं, कोई दीदी बोल रहे हैं ना, वो भी तेरे लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि वो लोग तुझको तेरे वीडियो देखना चाहते हैं तो तू उन लोगों के लिए कर। तो वैसे करके अपने आप को मोटिवेट करती हूँ। और मैं देखो जिम में भी आके अपना ऑफिस का काम कर रही हूँ कि अपना फ़ोन पे हूँ, हेडफोन लगाया है, तो यहाँ पे भी आके मुझे काम करना पड़े, क्योंकि मेरा ऑफिस का कोई भी काम होता है, कॉल करता है तो मैं फ़ोन पे भी सॉल्व करती हूँ। सो ऑलवेज़ मैं प्रोडक्टिव रहती हूँ, ऑलवेज़ मैं हर एक चीज़ को मेंटेन करके चलती हूँ। और ये सिर्फ करती हूँ क्योंकि मेरा मेंटल में वैसा करके रखती हूँ कि मैं कर सकती हूँ। I hope आप लोगों को ये सारे चीज़ से थोड़ा बहुत भी हेल्प मिला होगा एंड हेल्प मिलेगा। आप लोग चाहोगे तो कुछ भी कर सकते हैं। एंड वर्कआउट कभी भी मिस मत करना, क्यों वर्कआउट से बढ़ के लाइफ में हेल्दी रखने के लिए और कोई भी चीज़ नहीं है।
वर्कआउट डन, दो घंटा बहुत अच्छे से वर्कआउट किया, बहुत अच्छा लग रहा है। घर जाते वक्त अपने लिए कुछ भी फल फ्रूट में लेके जाती हूँ, कोई भी चटर पटर चीज़ मैं नहीं लेती हूँ, क्योंकि अपने आप को समझाती हूँ कि Samrin ये सारे चीज़ अभी नहीं खाना है, अच्छा स्किन पाना है तो फ्रूट में इन्वेस्ट करो और फ्रूट खाओ, तो वही सारे चीज़ मैं करती हूँ। जिम से आने के बाद मम्मा बेटा का थोड़ा सा प्यार मोहब्बत चल रहा है हम लोगों का। एंड अभी मैं पीऊँगी कोकोनट वाटर। वैसे तो मैं मॉर्निंग में पी लेती हूँ, पर जिस दिन मेरा सब कुछ लेट से शुरू होता है तो जिम जाने से पहले पी लेती हूँ या फिर जिम से आने के बाद। तो अभी मुझे बहुत ज़्यादा प्यास लगी थी तो मैंने सोचा मैं कोकोनट वाटर ही पी लेती हूँ, और ज़्यादा लेट भी नहीं हुआ था, रात नहीं हुआ था, तो पीना अभी ठीक ही रहेगा। बहुत ज़्यादा बॉडी को हाइड्रेट भी रखता है और स्किन को क्लियर भी रखता है। जिम से आने के बाद वार्म वाटर से मैं नहाती हूँ या फिर रात में कभी भी नहाती हूँ, वार्म वाटर से बहुत ही हल्का फील होता है, रात का नींद बहुत अच्छा आता है। नाइट सूट पहन लिया है, अपना Skin care करूँगी night का। तो यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ फेस वॉश एक्वालॉजिका का, एक टूल यूज़ कर रही हूँ मैं मिनीसो का, बहुत ही सॉफ्ट है, सिलिकॉन टूल है। अब मैं थोड़ा सा फेस वॉश ले लूँगी। अपने फेस को मैंने पहले से थोड़ा सा गीला कर लिया था पानी से, हल्का हाथ से मसाज करना है, ज़्यादा घिसना नहीं है ज़ोर ज़ोर से। उसके बाद जो मैंने टूल दिखाया है सिलिकॉन टूल से अच्छे से अपना फेस को मैं क्लीन कर लूँगी। क्लीन टॉवल ऑलवेज़ यूज़ करना क्योंकि बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो अभी मेरा फेस अच्छे से क्लीन हो गया। अब इसको हाइड्रेट करने के लिए यूज़ करूँगी मैं कोलेजन सीट मास्क, जो मैंने मिनीसो से मैं लाई थी। मैं हमेशा मिनीसो का यूज़ करती हूँ क्योंकि साठ, सौ और डेढ़ सौ में आपको मिल जाता है सीट मास्क। साठ रुपया वाला ज़्यादा होता है, कुछ कुछ एक्स्ट्रा कुछ और भी चीज़ें रहती है तो वो सौ डेढ़ सौ में मिलता है, पर ये वाला साठ रुपया का है, बहुत ही अच्छा होता है। मिनीसो का सीट मास्क बहुत ज़्यादा हाइड्रेटिंग रहता है क्योंकि कोई भी सीट मास्क सिर्फ और सिर्फ आपको स्किन को हाइड्रेट करता है, उससे ज़्यादा और कुछ नहीं। और गाइस हमेशा कोशिश करना सीट मास्क को पहले आप फ्रिज में रख दो, उसके बाद जब ठंडा हो जाए उसके बाद अपना फेस में यूज़ करो, बहुत ही अच्छा आपको फील होगा। और इसको मैं बीस मिनट तक रखूँगी।
सत्रह से अठारह दिन हो गया है मैंने अपना हेयर केयर ROUTINE में ये सीरम मैंने ऐड किया है। ये है मिनिमलिस्ट का हेयर ग्रोथ सीरम। अभी जब तक तीन से चार बोतल यूज़ नहीं करेंगे तब तक कुछ बोल नहीं सकते। तो night में मैं रोज़ इसको लगा लेती हूँ, उसके बाद वुडन कोम से अच्छे से कोम कर लेती हूँ, थोड़ा मसाज कर लेती हूँ। तो night में मेरा हेयर का इतना ही केयर मैं करती हूँ। बीस मिनट तो हो गया है मेरा सीट मास्क का। अब मैं इसको निकाल लूँगी एंड मेरा स्किन बहुत ज़्यादा फ्रेश फील हो रहा है क्योंकि इसको मैंने फ्रिज में रखने के बाद यूज़ किया था। ये बेस्ट वे होता है सीट मास्क को यूज़ करना, आप लोग भी ट्राई करना, बहुत ही अच्छा फील होगा। तो मेरा फेस बहुत ही अच्छे से हाइड्रेट हो गई है, वो मुझे फील हो रहा है। बाकी भी मैंने थोड़ा सा अपने नेक में भी लगा लिया है। एंड इसके बाद मैं अपना फेवरेट मॉइस्चराइज़र यूज़ करूँगी, वो है पॉन्ड्स का हाइड्रेटिंग मॉइस्चराइज़र, जिसमें हाइलुरोनिक एसिड भी है। अलग से सीरम लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। एंड हो गई है मेरे सिंपल से Skin care ROUTINE. इससे ज़्यादा स्किन में कोई नीड नहीं है और कोई ज़रूरत भी नहीं है। जितना सिंपल रखोगे Skin care ROUTINE उतना आपका स्किन के लिए अच्छा है। ज़्यादा एक्स्ट्रा प्रोडक्ट यूज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं होता है Glowing skin के लिए। सिंपल सा हेल्दी सा और टेस्टी सा डिनर मेरे रेडी हो गया है। आज मैं आप लोगों के साथ एक चीज़ शेयर करूंगी। बहुत सारा लड़का लड़की क्या करते हैं, पतला होने के चक्कर में राइस और रोटी को अपने डाइट से एकदम से हटा देते हैं। उन लोगों को शकल देखना चूसा हुआ आम के जैसा रहता है। ये मैं सच बता रही हूँ, ग्लो नहीं होता है यार, रूखा सूखा अजीब सा रहता है। हमेशा अपने डाइट पे राइस और रोटी को ज़रूर रखना। एंड मैं यहाँ पे फ़िश भी ऐड किया है, तो मैं बता रही हूँ फ़िश खाने से ना आपका हेयर फॉल नहीं होता है क्योंकि उसमें वो ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है। तो सप्लीमेंट क्यों लेना है यार, जब डाइट पे खाने पे ही आपको मिल रहा है तो खाने पे पैसा इन्वेस्ट करो ना, अच्छा डाइट लो, अच्छा खाओ, तब ना स्किन अच्छा रहेगा। बंगाली जो गर्ल्स है उसका देखना आप, स्किन बहुत ज़्यादा ग्लो करता है, हेयर बहुत अच्छा होता है। क्यों? क्योंकि वो लोग बहुत ज़्यादा फिश खाते हैं, बहुत ही अच्छा होता है फिश। एंड जो रोटी एंड राइस को कभी भी अपने डाइट से ना कभी भी कट ऑफ मत करना। मैंने क्वांटिटी भी दिखाई, थोड़ा सा खाओ बट खाओ दिन के कभी भी एक टाइम पे। मैं दोपहर में नहीं ले पाई इसलिए मैं night पे ले लिया है। तो राइस एंड रोटी, हेल्दी सब्ज़ी, फ्रूट, ये सारी चीज़ खाओ, बहुत ही अच्छा रहता है। एंड night के टाइम पे ही ना मैं अपना बर्तन भी धो लेती हूँ। कभी भी बर्तन में झूठा नहीं छोड़ देती हूँ क्योंकि सुबह ना और ज़्यादा मैं इरिटेट हो जाती हूँ, बहुत ज़्यादा काम लगता है। और मेरी अम्मी बोलती है हमेशा क्लीन रखना चाहिए अपना बेसिन को, रात के टाइम पे हमेशा क्लीन रख के ही सोया करो। एंड अब मैं पीऊँगी अपना ग्रीन टी।
दिन के कभी भी टाइम पे आप ग्रीन टी पी सकते हो, पर मैं पीती हूँ शाम के टाइम पे या फिर रात के टाइम पे, क्योंकि वैसे तो सुबह से मैं थोड़ा बिजी ही रहती हूँ, टाइम नहीं मिलता है। ग्रीन टी बहुत अच्छा होता है, बट वेट लॉस के लिए नहीं। बहुत कोई को लगता है कि ग्रीन टी पीने से वेट लॉस होता है या फिर ये सारी चीज़, कुछ नहीं होता है, trust me. Green tea only one आपका स्किन अच्छा करता है। यस गाइज, ग्रीन टी आपका स्किन को बहुत हेल्दी रखता है एंड क्योंकि आपका बॉडी का ना डिटॉक्स करता है तो स्किन को हेल्दी रखता है। बाकी वेट लॉस में कुछ हेल्प नहीं करता है, वो तो सिर्फ अपना वर्कआउट और आपका डाइट ही करेगा, दैट्स इट. सो मेरा Evening से NIGHT का ROUTINE ऐसा ही रहता है, Productive, बहुत ज़्यादा बिजी एंड मैं पेट्स को देखना, वर्कआउट करना, घर का ध्यान रखना, मम्मा पापा से बात करना, यही सारी चीज़ में मेरा पूरा टाइम निकल जाता है। मेरी एक बहन ने मुझे बोला था दीदी मुझे night routine जानना है, तो बाबू मैंने वीडियो बना दिया night routine का। आई होप आप लोगों को अच्छा लगा हो और वीडियो अगर अच्छा लगा है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड मुझे जो छोटी छोटी मेरी बहनें हैं जो मुझे बोलती है ये करना है दीदी, वो जानना है, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। आप लोगों का एक कमेंट से मुझे धीरे धीरे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन भी मिल रहा है। और अभी जो मैं बुक्स पढ़ रही हूँ वो भी मैं आप लोगों के साथ शो कर रही हूँ। मैं जो बुक्स पढ़ती हूँ वो विटामिन के बारे में अभी मैं पढ़ रही हूँ, जो पेज पढ़ रही हूँ इसमें है vitamin E, C, D and glutathione. इसमें से कौन सा फ्रूट से मिलता है, क्या क्या काम होता है, कब लेना होता है, ये सारे चीज़ हेल्दी लाइफस्टाइल, ये बुक्स में बहुत सारा चीज़ है स्किन, हेयर, ओवरऑल बॉडी के लिए। तो मैं हमेशा पढ़ती हूँ, नॉलेज गेन करती हूँ, अपने डाइट पे इंक्लूड करती हूँ। उसमें जो बेस्ट जो रिजल्ट आता है वही मैं अपने ROUTINE में, अपने वीडियो में ऐड करके आप लोगों तक मैं पहुँचाती हूँ, ताकि आप लोगों तक जो वीडियो जाए, इन्फॉर्मेशन जाए, वो हंड्रेड परसेंट पूरा एकदम सही जाए, ताकि आप लोगों को उसका बेनिफिट मिल सके। सो आई होप आप लोगों को वीडियो मेरा अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक, SHARE, SUBSCRIBE कर देना। फिर मैं आप लोगों से मिलूंगी मेरा नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए सब कुछ खुश रहिए, हेल्दी रहिए। Bye, love you all.